हारु फीक्स सैमसंग A32 4G डिस्प्ले नॉट वर्किंग प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों सवागर अब सभी का तिक राच यूटुब चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के डिवाइस पर अपना जो यहा पर अच्छे से जो है नहीं हो रहा है तो आपको कैसे फिक्स करना होगा मैं आपको दोस्तों कुछ सॉलुशन बताऊंगा इसके रिगार्डिंग पर ठीक है आपका प्रॉब्लम दोस्तों यहां पर सॉल्फ हो सकते हैं अगर यह सोफ्वेर के रिलेटेड कोई भी प्रॉब तो यह दोस्तों एक हाड़वेर का एश्यू है तो आपको सिंप्ली टेग्निशन के पास जाके फिक्स करना होता है ठीक है लेकिन दोस्तों यहां पर मान लिजिए आपका स्क्रीन पे कोई भी डेमेच नहीं है फिर भी आपको इस तरीके का प्रॉब्लम आ रहा है तो आपक प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्वीटर पर फॉलो करके मेसेज कर सकते हैं चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं तो सबसे पहले यहां पे आपको करना क्या है अगर ऐसा कुछ भी प्रॉब्लम आ जाते है आपका जो केस है दोस्तों उस उनको आप रिमूफ करके देखें ठीक है बेक कवर स्क्रीन गार्ड इस्टिकर्स तो उन सब को आप रिमूफ करके देखें आपने स्क्रीन से और स्क्रीन को थोड़ा साफ करके देखें क्योंकि दोस्तों अगर गाम वगएरा लग जाते तो भी आपको प्रॉब्लम हो सकते ठीक है इस्क्रीन को अच्छे कपरे से एक बर साफ करके देखे उसके बाद दोस्तों चेक करें रिश्टार्ट करके कि आपका प्रॉब्लम सॉल्फ हुआ है या नहीं हुआ है कई बार दोस्तों कई केस में यही रिजन्स रहते हैं बेसिक रिजन्स और बेसिक सॉल्विशन्स ठीक है काम हो जाते तो आप भी यह सबसे पहले करके देखे solve हो जाते problem ठीक है अगर problem solve नहीं हो रहा है तो दोस्तो आप जाएए setting पर अपना storage चेक करें ठीक है अगर आपका storage दोस्तो completely consume हो चुका है storage full है तो storage को 40% या फ्री 30% आप फ्री आप करें इस तोरेज क्लीन आप करने के बाद दोस्तों एप्लिकेशन चेक किजिए अगर कोई भी बैट एप्लिकेशन से जैसे की ठाट पटी आप्लिकेशन यहाँ पे कोई भी आननोन वेबसाइट से इंस्टॉल किया हुआ अप्लिकेशन तो उनको भी आप डिलेट करें अगर बहु आता है नित्त कर्व होते वह लेगिंग का इसुअ और हैंग होने के वज़ेसे ऐसा प्रोब्लिम होते तो आप एक बार जरू यह ट्राइक करके देखें अगर इससे काम बन जाता है तो ठीक है अगर इससे भी दोस्तों प्रोब्लेम आ रहा है तो आप टाच चेक करके देखें ठीक है अपने मोबाइल पर टाच चेक करके देखें उसके लिए दोस्तों आपको डेवलोपर आप्शन चाहिए होगा यहाँ पर तो developer enabled हो चुका है ठीक है अभी developer option कहाँ पर है हमें वह search करना है तो last पर है आपको मिल जाएगा तो उसमें जाए इनेबल होना चाहिए आपका developer option तो यहाँ पर हमें search करना है pointer location तो चलिए थोरा सा नीचे जाके search करते है pointer location तो यहाँ पर है अभी दोस्तों आपको क्या करना है screen पर आप slide करके देखें ठीक है इस तरह के से आपको ड्रो करके देखना screen पर अगर touch आपका काम नहीं करते तो touch यहाँ पर stop हो जाएगा और continue नीचे से होगा ठीक है यह running पर नहीं होगा अगर आपका touch इसी बीच में ठीक है problem करते तो touch जो है इस तरह के से यहाँ पर remove होके दुबारा से new touch करने सुरू हो जाएगा ठीक है तो आपको पतर लग जाएगा कि इस area में आपका screen पर touch problem है ठीक है आप क्या कर सकते ताच को change भी कर सकते या फिर डिस्प्ले चेक करवा सकते किसी भी टेक्निशन के पास जाके ठीक है तो इस तरह के सब्सक्राइब कर सकते हैं सारी साथ दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है software update करना है software update करने से दोस्तों आपके mobile पर काफी जारा improvement हो जाते है जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ भी है और भी ज्यादा यहाँ पर performance अच्छा होने के लिए आपको software update दिया जाते है तो software को update करें और उसके बाद चेक करके देखें दोस्तों इससे काफी आपको फाइदा होगा और आपका problems भी हाँ पर solve हो जाएगा ठीक है तो इस तरीके से आप अपने problem को fix कर सकते है अगर problem solve ना हो तो जाके ही आप अपने mobile को factory reset करें उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है general management पर जाना है reset पर क्लिक करना है और factory data reset पर क्लिक करते हुए आपको reset पर डबा के mobile password भर देना है और reset कर देना है ठीक है अगर उसके बाद भी same problem ही है तो आप किसी भी technician के पास या फिर service industry पास जाके fix कर सकते है वाइरिंग का issue हो सकते मा रबोट problem हो सकते डिस्पले खराब हो गया होगा ठ वह च्क करने के बाद आपको पता चलेगा ठीक है उनके पस एक मीटर होते हैं उसे check करते तो उससे ही पता चलेगा तो इस तरह की से दोस्तों डिस्पले इस क्रीन तरच प्रोब्लेम हमें fix करना होते हैं उमीद करते हैं आपको यह लगे वीडियो पसने आओगा टेंक्स प लाटिंगे!